हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। ये इमेज washing machine है, मॉडल नंबर SP one fifty five. इसमें कुछ साउंड आ रहा है और वो साउंड हमें चेक करना है किस चीज़ का आ रहा है, बैरिंग का आ रहा है या फिर मोटर की साउंड है ये। सबसे पहले हम इसकी पुल्ली उतारेंगे, बेल्ट उतार के पुल्ली खोल के पीछे का बैरिंग चेक करेंगे वो ठीक है या नहीं। तो हमने इसका बेल्ट उतारना शुरू कर दिया है। बेल्ट उतारने के बाद इसका बुश को खोलेंगे और फिर पुल्ली को उतारेंगे। अभी हमने इसका बुश खोलना स्टार्ट कर दिया है। इसके बुश के बोल्ट को हम लूज करके बुश में लगा के पुल्ली को जैक करेंगे और फिर बुश को बाहर निकाल के पुल्ली उतारेंगे। अभी हमने पुल्ली को जैक करना स्टार्ट कर दिया है। इस बोल्ट को टाइट करने से पुल्ली पीछे की तरफ जाएगी और बुश खाली हो जाएगा। फिर बुश को हमें निकाल लेना है।
बोल्ट को हमने जैक कर दिया है, पुल्ली पीछे की तरफ चली गई है। अब उसको हम निकालने की कोशिश करेंगे।
अब इसका बुश निकल गया है। अब इसकी पुल्ली को हम नीचे उतार के रख देंगे। अब हम इसके पीछे की बैक साइड की प्लेट खोलेंगे। प्लेट खोलने के बाद हम चेक करेंगे कि रियर बैरिंग में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ गई है, जिसकी वजह से इसमें साउंड आ रही है। हम इसे चेक करेंगे कि ये साउंड Housing से आ रही है या मोटर से आ रही है। पहले बैरिंग को हम देख लेंगे, उसके बाद फिर हम मोटर को चेक करेंगे कि ये साउंड मोटर का तो नहीं है। इस प्लेट को अब हम हटा रहे हैं और प्लेट को हटा के हम अलग रख देंगे। फिर बैरिंग को चेक करेंगे। प्लेट को हटाने के बाद हमने देखा बैरिंग हमें ओके दिखाई दे रहा है बिल्कुल, लेकिन हम इसे एक बार चला के चेक करेंगे हाथ से घुमा के कि बैरिंग में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है और बैरिंग बिल्कुल स्मूथ चल रहा है कि नहीं।
अभी हमने इसको Housing assembly को शाफ्ट को घुमा के देखा, इसमें बैरिंग बिल्कुल स्मूथ चल रहा है, किसी भी बैरिंग से साउंड नहीं है। तो हम अब मोटर को चेक करेंगे कि मोटर के बैरिंग से कोई साउंड तो नहीं आ रही, या फिर मोटर की सीट बैरिंग की तो नहीं कट गई है। मोटर को चेक करने के बाद हम देखेंगे। अभी हमने मोटर को चला के देखा है, हाई स्पीड पे मोटर से साउंड आ रहा है। मोटर को चलाने के बाद हमने पाया कि मोटर में साउंड आ रहा था बहुत तेज़ बैरिंग का, तो हम मोटर को रिपेयरिंग के लिए भेज देंगे। और जो हमारी Housing assembly है उसको ग्रीस ग्रीस करने के बाद हम प्रॉपर इसे फिक्स कर देंगे, पुल्ली वगैरह पहले की तरह फिक्स करके छोड़ देंगे। और जब मोटर रिपेयरिंग होके आएगी तो फिर हमें उसे फिक्स करना पड़ेगा। धन्यवाद दोस्तों।